Welcome back to Glorious Amplification. Martin Luther King ने जब धर्म सुधार आंदोलन चलाया था तो उस समय उन्हें तुरंत सफलता नहीं मिल गई थी। कैथोलिक लोगों ने काफ़ी उनका विरोध किया था, उनके पुतले जलाए गए थे, उन्हें बहिष्कृत कर दिया गया था, उनके खिलाफ मोर्चे निकाले गए और उन्हें हर तरीके से परेशान किया गया। लेकिन हम जानते हैं कि धीरे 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 जब वे अपनी चीज़ पर अड़े रहे तो एक समय ऐसा आया कि उनके प्रोटेस्टेंट मूवमेंट को सफलता मिली, पहचान मिली। मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि हर नई चीज़ जो पहली बार लोगों के सामने आती है उसे तुरंत नकार दिया जाता है। अब चूंकि हमारे युवा पहली ही बार में अगर नकार दिए जाते हैं, उनके थॉट्स को नकार दिया जाता है या परीक्षाओं में उन्हें नकार दिया जाता है, तो उनका उत्साह ख़त्म हो जाता है। उन्हें ऐसा महसूस होने लगता है कि वे सफलता के लिए नहीं बने हैं, वे चाहे कुछ भी कर लें उन्हें असफल ही माना जाएगा। ऐसा नहीं है। आप खुद सोचिए कि जब नब्बे के दशक में और ख़ास तौर से उन्नीस सौ पंचानवे के बाद जब बॉटल बंद पानी भारत में आया, उस समय काफ़ी लोगों ने सोचा था कि भारत में अतिथि देवो भव की परंपरा है, यहाँ पानी से ही हम स्वागत सत्कार करते हैं, यहाँ ये पानी बेचने वाला रिवाज नहीं चलेगा। लेकिन आज आप देखिए पंद्रह बीस पच्चीस सालों में क्या बदलाव आया। यही बॉटल बंद पानी आज बड़े बड़े मेट्रो सिटीज़ से होते हुए छोटे शहरों तक होते हुए अब हालत ये है कि गांव और ढाणियों तक पहुंच चुका है। तो स्वीकृति मिली, समय लग सकता है लेकिन आपको भी स्वीकृति जरूर मिलेगी। मेरा फोकस सिर्फ इतना है कि आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि जब पहली बार में आपको नकार दिया जाए तो उस समय आप ये ज़रूर सोचें कि हो सकता है मैं सफलता के पचास परसेंट करीब हूँ, हो सकता है मैं सफलता के नब्बे परसेंट करीब हूँ, हो सकता है मैं सफलता के निन्यानवे परसेंट करीब हूँ। और ये हो भी सकता है क्योंकि कई बार हम कोशिश करना उस वक्त बंद कर देते हैं जब हम लक्ष्य के बिल्कुल करीब होते हैं और नकारात्मकता हमारे दिमाग पर हावी हो जाती है और हम ये सोचने लगते हैं कि मैं ये लक्ष्य कभी प्राप्त नहीं कर पाऊंगा। हम हमारे एफर्ट्स बंद कर देते हैं। Every positive and honest effort is answered positively by the almighty God. आपके प्रयास अगर सही हैं, नेक हैं, तो निश्चिंत रहिए, आपको उसका सपोर्ट मिलेगा। और रहा सवाल किस्मत और कोशिश का, तो देखिए अगर आपकी कोशिशें निरंतर है, अगर उसमें रेगुलरिटी और पंक्चुअलिटी है, तो निश्चित तौर पर किस्मत का सितारा भी आपकी तरफ घूम जाएगा और आपकी किस्मत के सितारे भी बुलंद हो जाएंगे, बशर्ते आप हार मानना बंद कर दें। हार मानने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आपको नकारा जाता है परीक्षाओं के अंदर या इंटरव्यू के अंदर, तो ये ज़रूर सोचिएगा कि इस नकारे जाने के पीछे आ, कुछ तो कारण है। और ये भी सोचिएगा कि अगर आज मुझे नकारा गया है तो इसलिए ताकि मैं कुछ और ज़्यादा बेटर कर सकूं, अपने आप को और ज़्यादा बेहतर कर सकूं। और आप कर सकते हैं।
प्रशासनिक सेवा परीक्षाओं के हर साल रिजल्ट आते हैं और हम देखते हैं कि सफल कैंडिडेट होते हैं, उनकी लिस्ट आती है, फिर उनके इंटरव्यू छपते हैं। जब आप उन इंटरव्यू को पढ़ते हैं तो आप गौर कीजिएगा, उसमें से किसी ने तो पांचवें प्रयास में सफलता प्राप्त की है, किसी ने चौथे में। तो अब चूंकि चौथे प्रयास में वो एक प्रशासनिक अधिकारी बन रहा है, पिछले तीन प्रयासों में वो असफल रहा, तो क्या उसने खुद को असफल मान लिया था? अगर वो खुद को असफल मानता तो चौथे अटेम्प्ट के लिए कोशिश ही नहीं करता, लेकिन उसने कोशिश की। दुनिया नहीं देखती आपने अटेम्प्ट्स कितने किए हैं, आपने कोशिशें कितने की है, वो तो सिर्फ आपका वो चमकता हुआ भविष्य देखते हैं। जब आप वो हासिल कर लेते हैं अपना मुकाम, उस समय दुनिया देखती है और आपको सैल्यूट करती है। तो अपने आप को बचाएं और लोगों को प्रभावित करने के लिए कोई काम ना करें। अक्सर हम लोग गलतियां तब करते हैं जब हम ये सोचते हैं कि मैं इसको इम्प्रेस कर दूं और उसको इम्प्रेस कर दूं। ऐसा करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप किसी को इम्प्रेस मत कीजिए, आपका ध्यान सिर्फ अपने लक्ष्य पर रखिए। जब आपका ध्यान दूसरों को इम्प्रेस करने पर जाएगा तो आप अपने लक्ष्य से भटक जाएंगे। किसी को इम्प्रेस मत कीजिए, अपने आप पर फोकस्ड रहिए, अपने लक्ष्य पर फोकस्ड रहिए और पूरी कोशिश कीजिए कि मैं अपने लक्ष्य पे ध्यान दूं। लोगों की बातों में आकर या लोगों को इम्प्रेस करने के चक्कर में आपको अपने रास्ते बदलने की ज़रूरत नहीं है। आप सभी जिन भी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं उन सभी परीक्षाओं के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज़ जो है वो यही है कि आपकी मानसिक दृढ़ता। मानसिक दृढ़ता का मतलब सिर्फ इतना है कि आप डगमगाएं नहीं। हल्का सा हवा का झोंका आया और अगर आप डगमगा गए, हल्का सा आपको किसी एक टेस्ट के अंदर कम मार्क्स आए और अगर आप डगमगा गए, परीक्षाओं के दौरान अभी काफ़ी सारे क्विज चलते हैं, काफ़ी सारी टेस्ट सीरीज चलती है और किसी टेस्ट सीरीज में किसी कैंडिडेट को सौ में से अगर तीस नंबर ही मिल रहे हैं तो उसका सारा आत्मविश्वास वहीं ढह जाएगा। वो इसलिए ढह जाएगा क्योंकि आमतौर पर ह्यूमन नेचर ऐसा होता है कि वो असफलता देखते टूट जाता है। तो अब ये टेस्ट सीरीज उसके लिए फ़ायदेमंद कम और नुकसानदेह ज़्यादा हो गई, क्योंकि परीक्षा तक अगर वो नियमित तैयारी करता और नियमित तैयारी करने के बाद परीक्षा में बैठता तो सत्तर नंबर तक पहुंच सकता था। इन टेस्ट सीरीज ने उसको तीस नंबर पर लाकर पटक दिया। ये बातें बड़ी व्यवहारिक है और ये आपको तभी समझ में आएगी जब ये आपके जीवन से जुड़ जाएगी और आपको इनका अंदाज़ा होगा। तो मानसिक दृढ़ता रही रखिए, किसी भी तरह के इफ़ेक्ट से अपने आप को बचाइए। कोशिश कीजिए कि आपका लक्ष्य आपके सामने हो, उस वक्त भी जब आपकी आंखें बंद हो, जब आप सो रहे हो उस वक्त भी आपका सपना जगना चाहिए। इस दुनिया में सबसे मुश्किल काम जो है ना वो यही है कि अपने सपने को जिंदा कैसे रखा जाए। मानव शरीर को जीवित रखने के लिए आपको भोजन देना होता है, आहार देना होता है, पानी देना होता है। बीमार पड़ जाए तो आपको उसको इलाज देना पड़ता है। तो सपने का क्या, वो भी तो, उस सपने को भी तो जीवित रखने के लिए हमें कुछ ना कुछ करना पड़ेगा ना। और सपने को जीवित रखने के लिए सिर्फ एक ही चीज़ है कि रोज़ाना आपका सपना अपने सामने आना चाहिए। इसीलिए मैं कहता हूँ कि अगर आप सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं तो अपने डेस्क के ऊपर आईएएस लिख कर रखिए। जब भी आपकी नज़रें उस पर पड़ेगी तो आपको तुरंत रिमाइंड होगा कि हाँ, ये वो तीन शब्द हैं, these are three beautiful letters which I want just after my name. तब जाकर आपका सपना आपको वापस से बूस्ट अप करेगा।
और कैसी भी गहरी नकारात्मकता का माहौल हो, आपका प्रयास ये हो कि उस माहौल में आप खुद बह न जाएं, बस इसका आप ध्यान रख लें। अगर आप इसका सफलतापूर्वक ध्यान रख लेंगे तो आप सफल रहेंगे, आपकी तैयारी सफल रहेगी, परीक्षाओं में आपको अच्छी कामयाबी मिलेगी। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। जय हिंद।